नमस्कार, आप देख रहे हैं JANBHAWANA TIMES, आपके साथ मैं हूं अंकिता। विश्व आर्थिक मंच यानी कि WEF की वार्षिक बैठक 16 जनवरी को शुरू हो गई। इस बैठक में भारत के लगभग 100 प्रतिभागियों सहित हजारों लोग बर्फ से घिरे स्विस स्की रिसोर्ट शहर में कोऑपरेशन इन फ्रेगमेंटेड वर्ल्ड पर चर्चा करेंगे। इस बार बैठक की theme cooperation in a fragmented world है। बैठक में यूक्रेन संकट, वैश्विक मुद्रास्फीति, जलवायु परिवर्तन जैसे मुद्दों पर चर्चा की संभावना है। बैठक की शुरुआत क्रिस्टल पुरस्कार समारोह के साथ हुई। ये पुरस्कार प्रमुख कलाकारों को उनकी उपलब्धियों के लिए दिया जाता है, जो समाज के सभी नेताओं को जोड़ने का काम करते हैं और लोगों के लिए रोल मॉडल हैं। पंजाब से aamadmiparty के राज्यसभा सांसद raghav chadha भी इस बैठक में हिस्सा लेने दावोस पहुंचे हैं। यहां उन्हें यंग ग्लोबल लीडर के तौर पर बुलाया गया है। raghav chadha पंजाब में निवेश लाने के लिए अलग-अलग बिजनेस लीडर से मुलाकात करेंगे। दावोस पहुंचने के बाद raghav chadha ने एक ट्वीट करके खुद इस बात की जानकारी दी है कि वो आखिर वहां क्या करने के लिए पहुंचे हैं। दावोस में बैठक के दौरान raghav chadha ने विश्व आर्थिक मंच के संस्थापक प्रोफेसर क्लॉज एम श्वाब से मुलाकात की। उनसे मुलाकात के बाद raghav chadha ने उनके साथ एक तस्वीर भी ट्विटर पर साझा की और उन्होंने लिखा कि इंजीनियर और अर्थशास्त्री प्रोफेसर क्लॉज श्वाब से मिलना और बातचीत करना एक परम खुशी की बात है। उन्होंने 1971 में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की स्थापना की थी, जब वो सिर्फ 33 साल के थे। आपको बता दें कि विश्व आर्थिक मंच की स्थापना 1971 में यूरोपियन प्रबंधन के नाम से जिनेवा यूनिवर्सिटी में कार्यरत प्रोफेसर क्लॉस एम श्वाब ने की थी। उस वर्ष यूरोपियन कमीशन और यूरोपियन प्रौद्योगिकी संगठन के सौजन्य से इस संगठन की पहली बैठक हुई थी। इसमें प्रोफेसर श्वाब ने यूरोपीय व्यवसाय के 444 अधिकारियों को अमेरिकी प्रबंधन प्रथाओं से अवगत कराया था। 1987 में इसका नाम वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पर दिया गया और तब से अब तक हर साल जनवरी महीने में इसकी बैठक का आयोजन होता है। इस खबर पर आपकी क्या राय है, जरूर बताइए। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.thejbt.com को लॉगिन कर सकते हैं। जुड़े रहिए JANBHAWANA TIMES के साथ। नमस्कार।